नमस्कार आप देख रहे हैं आई इंडिया मैं हूँ जैन सिर्वास्तो अठारवी बिधानसभा गठन के लिए यूपी में साथ चरोन में चुना हो रहे हैं चार चरोनों की ओटिंग हो चुकी है तीन चरोनों का मद्दान होना भी बाकी है यह मद्दान होने के बाद 10 मार्च को सभी चरोनों के चुनावी नतीजे आएंगे अगर हम सीतापूर की बात करें तो इस दिन सबसे पहले गांजर खुशी का पैगाम सुनाएगी जबकि भूड इलाके की महोली सीट का नतीजा सबसे आखिर में आएगा वजे यह है कि बिश्वा सीट पर सबसे कम तथा महोली में सबसे जादा बूत हैं ऐसे में बिश्वा अठारवें तथा महोली सीतापूर लहरपूर तेस्वे राउंड में अपना फैसला देगी सेज सीटों के नतीजे भी 20 राउंड में आएंगे सीतापूर जनपद में नौ विधान सबाएं हैं इन में महोली, सीतापूर, हरगाओं, लहरपूर, बिश्वा, सेउता, महमूदाबाद, सिधावली और मिस्रिक हैं 23 फरवरी को हुए मद्दान में 6-6 पॉइंट 32 फेज़दी मद्दाताओं ने ओड़ा ले थे इबियम में बंद ओटो की गणना 10 मार्च को होगी इस दिन सुबा आठ बजे से शुरू ओटो की गिंती फाइनल लतीजे आने तक चलेगी सरकारी आकड़े के मताबिक जिले की नौ विधान सबाएं छेत्रों में 3,870 बूत हैं ऐसे में सभी सीटों के फाइनल लतीजे आने में 147 राउंड ओटो की गणना होगी विश्वा में सबसे कम 242 बूत होने से इसका नतीज़ा अठारवे राउंड में आएगा जबकि महुली में सबसे ज़्यादा 473 बूत होने से इस सीट का फैसला अंतिन चरण में आने की संभावना है महुली के साथ ही सीतापूर लहरपूर का 23 राउंड में नतीज़ा आएगा जबकि सीधावली और मिश्रिक 21-21 राउंड में फाइनल नतीज़ा देगी इसके लावा हर गाओं से उता महमुदाबार भी अपने नतीज़े 20-20 सराउंड में देगी खबर आपकी नज़र हमारी देखते रहे आई इंडिया